हेलो वियर्स, आज हम बात करेंगे स्ट्रेस यानि तनाव, जो दिन बर दिन बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है, और इसके ट्रीक्मेंट के लिए हम बहुत सारे उपायों की तरफ जा रहे हैं, हमें कोई भी कुछ भी बताता है, तो हम उसको करने के लिए तयार हैं क्योंकि स्ट्रेस को दूर करना सब चाहते हैं, पर दूर कर नहीं पा रहे हैं, वो और बढ़ता जा रहा है, तो आज हम एक छोटा से गेंग के लेंगे, जिससे हम अपने स्ट्रेस को कैसे दूर कर सकते हैं, एक एक्जाम्पल रहेंगे, इसको आप अपने घर पे 30 ग्रैम्स, 50 ग्रैम्स, 100 ग्रैम्स, 200 ग्रैम्स, 500 ग्रैम्स इससे लगा तो नहीं होगा, अब आपको इस ग्लास को वोल्ड करना है, ग्राल करना है वृ सнос burl GP शल जहए अरांद कर सकते हैं, जो हम इसको एक मिनिट तक फोल्ण करेंगे तब तक हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बट अगर मैं आपको इस ग्लास को एक घंटे के लिए होल्ड करने को बोलू तब क्या होगा आपको आपके बाइसेंस आपके ट्राइसेंस में पेन होना स्टार्ट हो जाएगा और अगर आपको ये टास्क दिया जाए कि आपको इस ग्लास को पूरे एक दिन तक होल्ड करना है तो क्या आप इसको होल्ड कर पाओगे नहीं आपको कोई अगर एक लाश्र रुपे भी देगा तो आप इस ग्लास को नीचे रग दोगे क्योंकि अगर आपको तीन से चार घंटे में ही आपके हाथ में लबनेस, आपके हाथ में पैरलाइस, स्टेसी कंडीशन, सेंसेशन, जहन जिराहट, सब कुछ होना साथ हो जाएगा, आप ग्लास को नीचे गिरा दो होगे, बिल्कुल गिरा होगे, बट क्या रियर टाइम में, क्या अगर आपको आपके पैरेंट्स, आपके टीजर्स या आपके बॉस अगर आपको डाटते हैं, तो क्या आप उस ट्रेस को कितनी देर में दूर कर पाते हैं, एक मिनट में, एक घंटे में, एक दिन में, कितने लोग हैं जो एक मिनट में उस चीज को भूल जाते हैं, औ अपने office से, अपने school college से, अपने साथ में, और वो stress हम किसको देते हैं, दूसरों को, और याद रखिए दोस्तों, कि जो stress वाले people होते हैं, it's just like a sneezer, जैसे किसी को जुखाम हुआ है, तो उससे दूर लोग रहते हैं, उसी तरह से अगर आप में stress बढ़ा हुआ है, तो लोग आ कि आदर, उसको let go करने की आदर, जिस दिन आपने ये word सी किया, let go का, उस दिन आपका stress आप से दूर हो जाएगा, नहीं तो जीवन घर हम इस paradise situation में, इस numbness situation में रहेंगे, I hope आप इस थोटी सी टेकनिक से अपने stress को आप दूर कर पाएंगे, thank you so much.